दोस्तों अक्सर ऐसे कई सारे courses में आप admissions लेते हो जिन courses के बारे में आप ठीक से नहीं जानते हैं ठीक से नहीं जानते का मतलब की पूरी knowledge आपको नहीं है और इसी मामले का फायदा उठाती है universities या फायदा उठाता है कोई भी वो व्यक्ति जो आपका admission करवा रहा है बी वोकेशनल के related हमारे पास बहुत सारी queries आई बहुत सारे सवाल थे लोगों के दिल में बी वोक को लेकर बहुत सारे सवाल जो आप लोगों ने मुझसे पूछे जो 5 सवालों पर आज मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ अगर आप अपनी university से ये 5 सवाल पूछते हैं तो मेरा मानना है ऐसा कि वो आपको ठीक जवाब दे नहीं पाएंगे क्योंकि ये वो loop points हैं ये वो कमिया है जो भी वो कोर्स तो कराया जा रहा है बट वो इन चीजों को follow कर नहीं रही है वी वो केशनल की training दी जा रही है जो कि 60% तो practical है 40% theory है तो practical करवा कैसे रही है practical तो बिना student क्या करवा ही नहीं सकते कहीं ऐसा नहों आपका course invalid हो जाए किसी काम कहीं न रहे तो कि government job के लिए अलग से क्या vacancies आती है ऐसे कई तरह की सवाल आपके दिल में जो है सभी के जवाब दूँगा अपने इस वीडियो के माधियां से जादा कुछ जानने के लिए बी वोक की पाँच गलतियां पाँच चीज़े जो जानना आपके लिए बेहत जरूरी है दोस्तों बने रही है अमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस वीडियो चैनल पर जिसका नाम है उनिवस्टी इंडिया मेरा नाम है विरिंदे वर्मा जैसा आप सभी जानते हैं हम देश-विडेश की उनिवस्टी कॉलिजिस उनके कोर्स को एक्स्प्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं दोस्तो BVOC, B Vocational कोर्स क्या बोलता है बारवी आप पास आउट हो तो आप इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हो मतलब आपने बारवी पास की है तो आप इसमें एडमिशन आसानी से ले लोगे क्योंकि इसके लिए कोई सेपरेट कोई किसी तरह का एंटरेंस तो होता है नहीं मतलब कि skill के बारे में सिखाया जाए, क्योंकि skill को बहुत जाद ध्यान दिया गया in courses पर, कि आपको practically बताया जाए क्या क्या होता है, क्योंकि self-dependent आप तभी बनेंगे, पर आप बनेंगे तो तभी जब आपको training दी जाएगी, क्योंकि ये course ये भी बोलता है, कि 60% practical होना चाहिए, और 40% ही इसके अंदर theory होगी, तो theory आप कैसे पढ़ रहे हैं, क्या online पढ़ रहे हैं, दोस्तो सबसे पहला सवाल, जो आपको पूछना है अपनी university से, क्या इस university को ऐसी कोई permission है, या ऐसा कोई भी एक ऐसा letter मिला हुआ है, जहां ये university इस course को online करा सकती है, दोस्तो ऐसा कोई letter किसी university के पास नहीं है, online इस course को नहीं कराया जा सकता, क्योंकि practical करवाना बहुत जरूरी है, वो practical आप किसी भी industry में कर सकते हैं, बढ़ आब वो करते नहीं है, ये बहुत बड़ी एक problem है, जो आगे जाकर आपके साथ समस्या हो सकती है, बाकि university कैसे manage कर रही है, और आप साथ में ही कैसे manage कर पा रहे हो, ये depend आप पर करता है, university पर करता है, बट ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, कोई कानून नहीं है कि university आपको online ये course complete करवा दे, ये था पहला सवाल जो आपको अपने university से पूछना है, दोस्तों, गर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, तो अभी वीडियो को like करें, ताकि हमें और motivation मिल सकें, हमें प्रौसान मिलता है, और अच्छे-ची वीडियो आपके लेकर आने के लिए, और आप अगर पहली बार आए हमारे चैनल पर, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह की educational वीडियो आप तक पूछ सकें सबसे पहले, दोस्तों, आप comment box में हमें जरूर बताना, कि आप किस university में admission ले रहे हैं, या किस university में admission लेने की planning आप कर रहे हैं, या फिर आप ले चुके हैं, ताकि और students को पता चल सकें, और साथ में ही fees भी बताना, किस course की कितनी fees उस university ने मांगी, ताकि students तक पूरी information दोस्तों पहुच सकें, अब दोस्तों आता है दूसरा सवाल, क्या university आपके online exams ले सकती है, क्योंकि बहुत सारे students ने हमें comment किया, हमारी पिछली बहुत सारी वीडियो में, दोस्तों ऐसा होता है कि हम जब वीडियो बनाते हैं, तो एक ही वीडियो में सारी चीज़े हम cover नहीं कर सकते, बहुत गंटों की वीडियो बनेंगी, तो इसलिए 5-5-6-6 मिनट की दस मिनट की वीडियो अलग-लग पार्ट में लेनी पड़ती हैं, और साथ में ही आपके suggestions भी आते हैं, आप पूछिए अपनी university से क्या आप मेरे online exam ले सकते हैं, क्योंकि online exams लेने का ऐसा कोई प्रावधान है नहीं, और अगर है तो university से उसका letter मांग ले, university बेशक से आपको admit card issue कर रही है, और बहुत सारी universities की तो ये भी चीज़ जानने को मिली मुझे, कि universities admit card issue ही नहीं कर रही हैं, तो दोस्तों ये problem है आपके साथ में, मतलब कि ये admit card दे दिया, महाँ पर university की stamp तक नहीं है, sign तक नहीं है, तो दोस्तों guarantee without guarantee is nothing, university guarantee नहीं है आपकी, वो admit card कहां से आपको मिली या, problem हो सकती है, मैं फिर आपको बोल रहा हूँ, ऐसा हो सकता है, कि कोई circular आया हो, ऐसा हो सकता है, कोई letter आया हो, वो हम तक नहीं पोचा, पर मैं आपको बता दूँ, ऐसा को circular वैसे तो, मेरी knowledge के according आया नहीं है, आप अपने university से पूछेंगे, तो हो सकता है, वो आपको इसका कुछ जवाब दे सके, कि online ये universities exams करवा कैसे रही है, ये सवाल आपको पूछना चाहिए, दोस्तों आप कोई भी consultant है, कोई भी आप institute run करते हैं, और आप चाहते हैं टायप करना Indian universities, colleges से, या फिर online education में आप काम करना चाहते हैं, जैसे online MBA होता है, या फिर आप चाहते हैं study abroad में काम करना, नए-नए universities से टायप करना चाहते हैं, तो आप इस association का सहारा ले सकते हैं, Association of All Educational Institutes and Universities, AAEIU, जिसकी website है www.aaeiu.in, यहां आपको सभी तरह की मदद मिलेंगी, और साथ ही अगर कोई भी university आपको परिशान करती है, कोई college परिशान करता है, तो भी आप इस association की मदद ले सकते हैं, WhatsApp करें इस association को, जो आपको अपनी university से पूछना चाहिए, कि अगर हम BVOC में admission लेते हैं, BVOCational में हम admission लेते हैं, skilled program है, हमें skill के बारे में बताया जाएगा, जिस भी course हमाप admission लेंगे, तो क्या यह course valid होगा government jobs के लिए, मतलब जो भी government jobs आएंगी, तो क्या यह course valid है, और क्या BVOC के लिए specific कोई government job की vacancies आती भी है या नहीं, दोस्तों ऐसी कोई specific चीज़े नहीं mention है, आप पर पूछें, क्योंकि जो एक student वहाँ पर BMLT कर रहा है, practically सब कुछ सीख रहा है, regular classes अटेंड कर रहा है, तो क्या यह course उसी की तरह बिलकुल equivalent है, जिस तरह से BSC agriculture का एक student ने complete course तरीके से किया, आयकर उसका approval देता है, तो क्या इन courses को भी पूरी माननिता का दरजा मिला हुआ है, यह आपको जानना बहुत जरूरी है, आप अपने university से जरूर पूछें, तो क्योंकि BVocational, BVoc course के आते ही, बहुत सारी universities ने एक system बना लिया, पैसा कमाने का, और हजारों लाकों students इसके तरफ चल पड़े, पूरी information बिना लिये, और बहुत सारे लोग बरगलाते हैं, इस students को पूरी information देते भी नहीं है, आपके पास पूरी information का होना आपका अधिकार है, quality education लेना आपका अधिकार है, और यह अधिकार आपसे कोई छीन नहीं सकता दोस्तो, fees देकर, fees की रसी degree के रूप में ले लेना, किसी काम की नहीं है दोस्तो, don't be qualified, be educated, दोस्तो आप किसी भी university के कोई भी documents verify करवाना चाते हैं, verification के काफी सारे process होते हैं, पर जैसा मैं हमेशा अपनी वीडियो के माध्यम से बोलता हूँ, कि RTI एक बहुत अच्छा option होता है, government process के थूँ आपके documents verify हो जाते हैं, फिर भी आप चाहें तो सीधा यूणिवर्स्टी से ही verify करवा सकते हैं, universities अपनी website पर detail डालके रखती हैं, या फिर RTI लगवाएं, इसमें हम आपकी मदद कर सकते हैं, और अगर कोई भी document किसी भी university से आपने लिए हैं, अब further documents आप निकालना चाते हैं, migration, degree, LOI, transcript, कुछ भी निकालना चाते हैं, और आप university से बहुत दूर हैं, आप helping hand चाते हैं, तो हो सकता है, इसमें भी हम आपकी कोई मदद कर सकें, कोई भी documents जो आपके university में भी pending हैं, और दोस्तो कोई भी आप मदद चाते हैं, west process में, या फिर degree को verify करवाने के लिए, आप हम से भी contact कर सकते हैं, अब बात करता हूँ मैं, चौते point की कि चौती क्या बात आपको अपनी university से पूछनी है, चौती बात दोस्तो आप अपनी university से जरूर पूछें, कि वो आपकी classes को किस तरह से provide करेंगे, क्योंकि दोस्तो जो भी वो program है, ये online program तो है नहीं, और distance में ये course कोई करा नहीं सकता, पार्ट टाइम का ऐसा कोई approval है नहीं, तो course को कराया कैसे जा रहा है, अगर वो regular है, तो आप तो class लगाई नहीं दे हो, class नहीं लगा रहे हो, तो 60% जो practical training देती है, वो practical training कैसे manage किया जा रहा है, जिस भी industry में, जिस भी company में, आपको 6 मेने की skilled बताई गई, 6 मेने की skills सिखाई गई, कुछ भी सिखाया गया, क्या वो उसका कोई certificate देगी, कोई diploma देगी, क्या कोई certificate या कोई भी letter issue करेगी, ये सवाल आपको पूछना जरूर चाहिए दोस्तों, क्योंकि मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी, कि कौन-कौन से courses, distance या online नहीं चलाए जा सकते, उसी वीडियो में ये cover होता है दोस्तों, जो notification 2022 का था, मैंने detail वीडियो बनाई है, अपने इसी channel पर, मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है, हाला कि आपको name और कानून जो है, जो UGC बोलता है, क्योंकि अपने देश में सभी universities को regulate कौन करता है UGC, UGC 1956 का एक act है, जिसमें 2F में सभी private universities बनाई जाती हैं दोस्तों, और सभी universities bound है, UGC की सभी चीजों को मानने के लिए, जिस तरह Supreme Court कोई भी order देगा, कोई भी guideline प्यास होंगी, वो सभी देश का कानून है, उसी तरह से UGC का कोई भी order दिया गया, सभी universities को मानना होगा, और ऐसा कोई भी guideline कहीं पर है नहीं, अगर आपको guideline मिले, तो दोस्तों हमें भी आप जरूर शेर करें, WhatsApp करें या फिर comment box में जाकर उसका link डालें, अब दोस्तों पाँचवी हम बात करें, कि पाँचवी जो चीज़े आपको जाननी चाहिए, कि जिस university से आपने वो course किया, क्या university के पास उसके लिए training centers हैं, university कहां पर वो skill दे रही हैं, किस तरह से वो आपको knowledge दे रही है, ग्यान दे रही है, education दे रही है, क्या उसके लिए training कराने के लिए, क्या उनके पास वो चीज़े हैं, equipments हैं, उनके पास faculties कैसी हैं, ये बहुत सारी चीज़े आपको दोस्तों जाननी चाहिए, ये बहुत सारे courses जो कराये जाते हैं BWOC में, तो कि वो सभी courses regular mode पर कराये जाते हैं, बट उसके लिए BWOC एक नई एक scheme निकाली गई, कि उसके जरिये भी आप ये course कर सकते हैं, साथ में दोस्तों आपको ये भी जानना चाहिए इसके साथ साथ में, कि जो BWOC कराये जाएगा उसकी fees कितनी होगी, अलग-अलग universities की अलग-अलग fees है, जहांपर की 20,000 रुपे पर year से लेकर, लोग 50,000 रुपे पर year तक आप से charge करते हैं, वैसे नॉर्मली fees दिखी जाए तो 25,000 रुपे पर year या 30,000 पर year की fees इनफ है, अच्छी university से भी आप इस fees में कर सकते हैं, दोस्तो BWOC कोर्स के regarding आप और क्या जानना चाते हैं, या क्या आप जान करें रहेना चाते हैं, कोई भी information जो आप चाते हैं, वो आप comment box में जाकर comment करें, बताएं next video किस topic पर लेकर आएं BWOC के बारे में, और साथ में दोस्तों ये ज़रूर बताएं कि आपने किस university से admission लिया है BWOC में, या फिक किस university से BWOC में admission लेने की आप तियारी कर रहे हैं हो सकता है, हम आपको कुछ बातें बता सकें कुछ university के बारे में, मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का हमारे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे वीडियो को ज़ादा ज़ादा अपने दोस्तों पर इजिन परिवार में शेयर करें, ताकि वो भी अपने आपको जानकर बना सके और साथ ही दोस्तों मैं चैनल को सबस्क्राइब को नहीं बिलकुल ना भूले साथ में लगा बेलेकर ज़रूर दबा दे ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियो हम आपके लिए करा सके सबसे पहले बहुत बहुत शुक्राइब हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने करें